ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, आज दोपहर को टी सीरीज यूट्यूब चैनल पर Kuttey फिल्म के ऑफिशियल Trailer को रिलीज किया गया। कुल मिलाकर दो मिनट और बयालीस सेकंड का ये Trailer है, जिसमें Arjun Kapoor, Naseeruddin Shah, Tabu, Konkona Sen Sharma, Kumud Mishra, Radhika Madan आदि आदि मुख्य भूमिका में है। फिल्म के राइटर और डायरेक्टर है आसमान भारद्वाज, जो विशाल भारद्वाज के बेटे हैं। विशाल भारद्वाज इस फिल्म के को राइटर भी हैं। जितना मैंने विशाल भारद्वाज की फिल्मों को समझा है, मेरे अनुसार वे एक फिल्म मेकर से भी अधिक वामपंथी प्रोपेगेंडिस्ट मुझे ज़्यादा लगते हैं। आ, उनकी फिल्मों में वामपंथी प्रोपेगेंडा, लेफ्ट का प्रोपेगेंडा और जो एक वोक माइंडसेट है वो भर भर कर देखने को मिलता है। और बॉलीवुड की अब तक की सबसे घिनौनी और विकृत मानसिकता की फिल्म हम जिसे कह सकते हैं हैदर, उसके भी राइटर और डायरेक्टर विशाल भारद्वाज ही है और उनके बेटे आसमान भारद्वाज इस फिल्म को, Kuttey को डायरेक्ट कर रहे हैं और साथ में ही वे उसके इसके राइटर भी हैं। सबसे पहले तो मतलब इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर्स हैं उनमें लवरंजन, उनका नाम पढ़कर आ, मैंने अपेक्षा नहीं की थी कि लवरंजन जी ऐसी फिल्म में अपने पैसे लगाएंगे, या मतलब पता नहीं क्या कारण रहा कि वे इस फिल्म को, इस फिल्म के को प्रोड्यूसर है। तो मैंने अभी पिछले ही हफ्ते जब वध का रिव्यू किया था, मैंने आ, आ, मुझे बहुत प्रसन्नता हुई थी, वध के वे को प्रोड्यूसर थे, पर ऐसी फिल्म के साथ उनका नाम जुड़ा हुआ देखकर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा दुख हुआ है। और सबसे पहले तो मैंने अभी जाकर वध का जो टाइटल था उसमें मैंने लवरंजन जी को धन्यवाद किया था, वीडियो में भी धन्यवाद किया था, तो वो मैंने वीडियो भी एडिट कर दिया, टाइटल भी मैंने एडिट कर दिया है। चलिए, Kuttey जो कहानी है, Trailer से काफ़ी सारी कहानियाँ हमें पता चली रही है ऑलरेडी। कुछ भ्रष्ट पुलिस ऑफिसर्स दिखाए हैं, एक तरफ Kumud Mishra और Tabu है और दूसरी तरफ Arjun Kapoor है, और वे दोनों ही अपनी अपनी अलग टीम बनाकर, ये भ्रष्ट पुलिस अधिकारी अपनी अपनी अलग टीम बनाकर आ, एक वैन से कुछ चार करोड़ रुपए के करीब चुराने वाले हैं। दोनों अलग अलग टीम बनाकर प्लानिंग कर रहे हैं और एक होटल में ये प्लानिंग जब चल रही होती है, उनके बाजू में ही एक विवाहित महिला का पात्र है जिसका कुछ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह भी हमें दिखाई दे रहा है। शादी की ही रात्रि को एक व्यक्ति उसके रूम में आ रहा है, वो कह रहा है कि तुम्हारा पति नीचे है, और वो उसके साथ उसके बाद वो पत्नी कहती है कि भाई मुझे तो संभोग चाहिए, और मतलब इस प्रकार से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में उसे दिखाया है। तो वो जो विवाहित स्त्री और उसके साथ में एक और व्यक्ति बैठा हुआ है, वे सुन लेते हैं कि भाई इस प्रकार से चार करोड़ रुपए वे चुराने वाले हैं। तो ये तीनों अलग अलग फिर शायद उस वैन के पीछे जाएंगे जिसमें चार करोड़ रुपए हैं। दो पुलिस वालों की अलग अलग टीम और ये विवाहित स्त्री और उसका शायद जो भी बॉयफ्रेंड वगैरह जो भी होगा।
आ, तो सब कुछ यहाँ पर करप्ट, भ्रष्ट वगैरह सबको शायद दिखाया जाएगा, ऐसा लग रहा है। सबसे सेंसिबल कैरेक्टर इस पूरे Trailer में अगर हमें किसी का दिख रहा है तो वो <laughs> स्वाभाविक सी बात है, ऑब्वियसली नक्सलियों का ही दिख रहा है। Konkona Sen Sharma नक्सलियों की भूमिका में यहाँ पर हमें दिख रही है, जो अपने अधिकारों के लिए अन्याय के विरुद्ध लड़ रही है, क्रांतिकारी है। <laughs> ऐसा कुल मिलाकर Trailer से हमें पता चल रहा है। Konkona Sen Sharma, उनका कैरेक्टर जिस प्रकार से आप देखेंगे Trailer में तो बहुत ही ज़्यादा शांत कहने की अपेक्षा सेंसिबल लग रहा है। आ, उसके जो चेहरे के एक्सप्रेशंस भी है उनको कहीं पर भी फ़नी उनको दिखाने का प्रयास नहीं किया है। एक गुस्सा चेहरे पर दिखाई दे रहा है उसका पात्र के। तो अपने अधिकारों के लिए, न्याय के लिए आ, <laughs> लड़ने वाला शायद यहाँ पर नक्सलियों को दिखाया जाएगा, जितना मेरा अनुमान है। और आप देख लेना जब आप फिल्म देखेंगे, मेरा इतना अनुमान है कि इस फिल्म में सबसे ज़्यादा सेंसिबल और लॉजिकल बात करने वाला अगर आपको कोई दिखाई देगा तो वो ये नक्सली ही दिखाई देंगे, जो अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं, आ, सिस्टम के अन्याय के विरुद्ध लड़ रहे हैं। और दूसरी तरफ तो हम देख ही रहे हैं भ्रष्ट अधिकारी, भ्रष्ट पुलिस और भ्रष्ट सिस्टम और भ्रष्ट राजनेता, आ, वो चार करोड़ रुपए वगैरह वो उसके पीछे हैं और नक्सली अपने न्याय के लिए लड़ रहे हैं। ऐसा ही कुछ थीम लग रही है कम से कम Trailer से। तो देखते हैं आ, फिल्म रिलीज़ होने के बाद में और भी ये सारी बातें ज़्यादा क्लियर हो पाएंगी। अभी मैं कम से कम Trailer से इतनी बातें समझा हूँ। हालांकि मुझे एक बात का बहुत आश्चर्य होता है कि आज देश भर से इतनी ज़्यादा बॉलीवुड की आलोचना हो रही है, उनका जो एक वोक माइंडसेट का कंटेंट है उसकी इतनी ज़्यादा आलोचना हो रही है, जो एक वामपंथी माइंडसेट है उसकी इतनी ज़्यादा आलोचना हो रही है, पर फिर भी हम देख रहे हैं कि उसी प्रकार की विचारधारा पर, उसी प्रकार की विचारधारा के फिल्म मेकर्स पर पैसे लगातार लगाए जा रहे हैं बॉलीवुड के द्वारा। इवन नेटफ्लिक्स पर भी विशाल भारद्वाज की एक खुफिया नाम की शायद एक फिल्म आ रही है, <laughs> 2023 में रिलीज़ होगी। तो हाँ, जो राष्ट्रवादी विचारधारा के फिल्म मेकर्स हैं उनको एक तो मेन स्ट्रीम में कभी आने नहीं दिया जाता, ना ही उनकी फिल्मों पर कोई पैसे लगाए जाते हैं। और कुछ सो कॉल्ड राष्ट्रवादी विचारधारा की और सांस्कृतिक फिल्में <laughs> पिछले एक डेढ़ वर्ष में बॉलीवुड ने बनाई भी है, तो उन फिल्मों का लिटरली मजाक उड़ाया गया है, लिटरली मजाक उड़ाया गया है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा Kuttey इस फिल्म में। बाकी जो कुछ भी मैंने फील किया इस Trailer को देखकर वो मैंने आप सब मित्रों के साथ में शेयर किया है। बाकी आपके इस Trailer के बारे में क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।